हेलो एवरीवन, सो स्वागत है आप सभी का हमारी live classes में। और क्लास 11th का आज हम करेंगे चैप्टर the address. Address मतलब क्या होता है? क्या होता है एड्रेस मतलब? मतलब कि पता। पता होता है ना आप कहाँ पे रहते हो, आप सभी का एक एड्रेस होता है कि भाई हमारे घर का तो ये पता है और हम यहाँ यहाँ रहते हैं। लेकिन इस चैप्टर के अंदर, इस चैप्टर के अंदर वॉर के टाइम की बात की गई है कि वॉर से पहले और वॉर के बाद। अब वॉर में इतनी सारी चीजें हुई कि हमारी जो लेखिका थी उनका क्या हुआ, उनकी मदर की डेथ हो गई। ठीक है, उनकी मदर की डेथ हो गई और उसके बाद, उनकी डेथ के बाद वो अपनी जगह पर गई जो उसकी मम्मी ने एड्रेस लिख के दिया था ना, उस एड्रेस पर जाती है वो। और उस एड्रेस पर वो क्यों जाती है? ताकि वो थोड़ा बहुत जो सामान है, अपनी जो बिलोंगिंग्स हैं, उन सभी बिलोंगिंग्स को वापस लेकर आ सके, देख सके। इन सभी चीज़ों के लिए वो वापस से उस पते पर जाती है। लेकिन उस पते पर उसके साथ होता क्या है ये हमें नहीं पता। ये हमें कब पता चलेगा? जब हम चैप्टर पढ़ेंगे। तो हमारा चैप्टर शुरू करते हैं फटाफट से। लिखा किसने है ये? किसने लिखा है ये चैप्टर? ये चैप्टर लिखा है मार्गो मिनको ने। किसने लिखा है? मार्गो मिनको ने ये चैप्टर लिखा है जिसका नाम है the address. अब देखो, ये एक शॉर्ट स्टोरी है, मतलब छोटी कहानी है। Is a poignant account of a daughter who goes in search of her mother's belonging after the war in Holland. कि हॉलैंड में वॉर के बाद वो किस लिए जाती है, किस चीज की तलाश के लिए जाती है। पॉइग्नेंट मतलब होता है, अ, जो दिल को छू जाती है चीज, ठीक है। सो वो कह रही है कि ये कहानी है एक ऐसी बेटी की, और इतनी दिल को छू जाने वाली कहानी आप देखोगे आज कि भाई उसकी जो बेटी है वो किसकी सर्च में जाती है, हू गोज जो जाती है इन सर्च ऑफ, तलाश में, हर मदर्स बिलोंगिंग, उसकी मम्मी की जो चीजें थी उन चीजों की तलाश में वो जाती है आफ्टर द वॉर, युद्ध के बाद हॉलैंड में। समझ में आ गया? When she finds them, और जब उसे वो चीजें मिल जाती हैं, the objects evoke memories, और वो ऑब्जेक्ट्स जो हैं, वो जो भी वस्तुएं हैं वो इवोक करती हैं, मतलब उकसाती हैं या वापस से उसके दिमाग में आ जाती है वो सभी यादें ऑफ हर अर्लियर लाइफ, उसकी पुरानी जिंदगी की वो सभी यादें जो हैं वो उसके सामने, उसके दिमाग में उन चीजों को देखकर आ जाती है। अब वो चीज कौन-कौन सी थी, और आपको पता है रियल में होगा क्या? रियल में ये होगा कि वो चीजें उसको उसके घर में नहीं मिलेंगी, कहीं और मिलेंगी।
किसके घर में मिलेंगी और क्यों मिलेंगी ये भी अभी हम चैप्टर में पढ़ेंगे, तो आपको मजा भी आएगा इसको पढ़ने में और साथ ही साथ बहुत हार्ट फेल्ट, मतलब बहुत ही प्यारा लगेगा, बहुत दुख भी होगा कि यार देखो कैसा हो जाता है, वॉर जो है वो टोटली सब कुछ तबाह कर देता है और ये युद्ध वुद्ध जो है वो नहीं होने चाहिए, ऐसा आपको लगेगा। चलो ठीक है। However she decides to leave them all behind and resolve to move on. और जब उसे वो सारी चीजें मिल जाती हैं तो वो क्या डिसाइड करती है? ये डिसाइड करती है कि मुझे इन सभी चीजों को यहीं छोड़ देना चाहिए। डिसाइड्स टू लीव देम, छोड़ देना चाहिए उन सभी वस्तुओं को पीछे ही, and resolve to move on, और उसको प्रण लेना चाहिए कि वो अपनी लाइफ में जो है आगे मूव करेगी, आगे बढ़ेगी। ठीक है, आगे बढ़े। ये है हमारी राइटर मार्गो मिंको। क्या नाम है इनका? मार्गो मिंको। आगे बढ़ते हैं। Do you still know me? I asked. मैंने क्या पूछा कि क्या आप अभी भी मुझे जानती हैं? आई आस्क्ड मतलब जो कहानी सुना रहा है उसने पूछा। The woman looked at me searchingly. वो जो औरत थी उसने मुझे देखा सर्चिंगली, मतलब ऐसे ऐसी निगाहों से देखा जैसे वो मुझे पहचानने की कोशिश कर रही है। She had opened the door a chink. उसने वो जो दरवाजा है गेट का वो कैसे खोला? दरवाजा खुलने की आवाज आती है ना, तो चिंक मतलब उस आवाज के साथ कि एक खनक के साथ उसने दरवाजा खोला। आई केम क्लोजर, मैं पास आई, and stood on the step, और एक सीढ़ी के ऊपर खड़ी हो गई। जैसे ही उसने दरवाजा खोला वो सीढ़ियों के नीचे खड़ी हुई थी, दरवाजा जैसे ही खुला मैं सीढ़ी एक सीढ़ी ऊपर चढ़ गई। No I don't know you. वो कहती है कि नहीं, जिसने दरवाजा खोला उसने क्या बोला कि नहीं मैं तुम्हें नहीं जानती। I am Mrs S daughter. तो ये जो कहानी सुना रही हैं ये क्या बोलती हैं कि मैं मिसेस एस की डॉटर हूं, मिसेस एस की बेटी हूं। She held her hand on the door as she wanted to prevent it opening any further. She held her hand, उसने पकड़े रखा एक ही जगह अपना हाथ उस दरवाजे पर, एज दो, जिस मतलब कि as though she wanted to prevent it opening any further, जैसे कि वो उसको और ज्यादा खुलने नहीं देना चाहती। अपन बहुत सी बार ऐसे दरवाजा है, ठीक है, कोई गेट पर आया, उसने ऐसे दरवाजा खोला, देखा उसको, फिर पहचान में नहीं आया कि कौन हो सकती है, फिर उसने बोला कि क्या आपने मुझे पहचाना? तो जो डोर के अंदर लेडी थी उसने बोला कि नहीं मैंने नहीं पहचाना। तो बाहर जो लड़की थी वो बोलती है कि मैं मिसेज एस की डॉटर हूं। तो उसने दरवाजा ऐसे ही पकड़ के रखा और उसको इस तरीके से पकड़ के रखा जैसे वो उसे और नहीं खुलने देना चाहती, वो नहीं चाहती कि वो जो है वो अंदर आए घर के। ठीक है, Her face gave absolutely no sign of recognition. उसके चेहरे से, वो जो लेडी थी उसके चेहरे से बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगा कि उसने मुझे पहचान लिया हो। She kept staring at me in silence, और वो मुझे साइलेंस मतलब बिल्कुल शांति से, केप्ट लगातार, स्टेयरिंग घूरती रही, तो वो लगातार मुझे घूरती रही और बिल्कुल सन्नाटा था, कुछ नहीं बोली, केवल मुझे घूर रही थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Perhaps I was mistaken, I thought, perhaps it isn't her. अब वो सोच रही है कि शायद मुझसे ही कोई मिस्टेकन मतलब मुझसे ही कोई गलती हो गई है। I thought, मैंने सोचा, perhaps it is not her, हो सकता है कि यह वो नहीं है। अब यह वो नहीं है मतलब कि ये कौन नहीं है, ये अभी हम देखेंगे। I had seen her only once, क्योंकि मैंने उसे अब तक सिर्फ एक बार ही देखा था, फ्लीटिंगली, और वो भी जब मैंने उसे पहले कभी एक बार देखा था तो वो भी थोड़ी सी देर के लिए देखा था, मतलब बिल्कुल छोटी सी देर के लिए कि एक बार बस देखा था और फिर ऐसे। तो अब इतनी टाइम पहले अगर किसी को देखा है और थोड़ी सी देर के लिए देखा है तो नहीं याद रहता। वो कह रही कि शायद मुझसे ही कोई गलती हो गई होगी। And that was years ago, और ये भी बहुत साल पहले की बात है। It was most probable that I had rung the wrong bell. और कह सकते हैं इसकी बहुत ज्यादा प्रोबेबिलिटी है कि हो सकता है मैंने गलत घर की बेल बजा दी है, मैंने गलत घर की बेल जो है वो बजा दी है। The woman let go of the door and stepped to the side. अब वुमेन ने क्या किया, डोर को छोड़ दिया और वो एकदम से साइड में हो गई। She was wearing my mother's green knitted cardigan. उस लेडी ने क्या पहना हुआ था? मेरी मम्मी का हरे रंग का बुना हुआ स्वेटर उसने पहना हुआ था, कार्डिगन। हमारी मम्मी पहनती है ना, यहाँ से बटन होते हैं पूरे में सर्दियों में, उसे हम कार्डिगन बोलते हैं, स्वेटर पहनते हैं। The wooden buttons were rather pale from washing. और उसमें जो लकड़ी के बटन लगे हुए थे वो पेल हो गए थे, मतलब पीले पड़ चुके थे धुल धुल कर। She saw that I was looking at the cardigan and half hid herself again behind the door. उसको ये समझ में आ गया था कि भाई वो ये ना मेरे स्वेटर की तरफ ही देख रही है, तो उसने क्या किया, हाफ हिड, आधा अपने आप को छुपा लिया वापस से बिहाइंड द डोर, दरवाजे के पीछे। But I knew now that I was right. लेकिन अब मुझे पता था कि भाई मैंने गलत घर की घंटी नहीं बजाई है, मैं बिल्कुल सही घर में आई हूँ। क्यों? क्योंकि उस लेडी ने मेरी मम्मा का ग्रीन कलर का बुना हुआ स्वेटर जो है वो पहना हुआ था। आगे बढ़ते हैं।
Well, you knew my mother, I asked. तो मैंने उनसे पूछा कि वेल, आप मेरी मम्मा को जानते थे ना? Have you come back, said the woman. तो वो जो लेडी होती है उसे यकीन ही नहीं होता। वो बोलती है कि तुम वापस आ गई हो। क्यों यकीन नहीं होता? क्योंकि वॉर में ये हमारी जो बोल, जो नैरेटर है, जो ये कहानी सुना रही है कि वॉर में ये बच गई, उसको इस बात पे यकीन ही नहीं हो रहा था, इसीलिए उसने उससे ये सवाल पूछा कि तुम वापस आ गई हो। I thought that no one had came back, come back. वो कह रही है मुझे लगा था या मैंने सोचा था कि कोई भी वापस नहीं आया, मतलब कोई भी वापस नहीं आया, कोई भी नहीं बचा, ओनली मी, मेरे अलावा। ठीक है। A door opened and closed in the passage behind her. A door opened, एक दरवाजा खुला और फिर वो बंद हो गया। In the passage behind her, उनके पीछे से एक गलियारा सा जा रहा था, तो वो डोर खुला और उसके बाद बंद हो गया और एक पैसेज था उनके पीछे, मतलब एक गलियारा था उनके पीछे। A musty smell emerged, एक बहुत ही गंदी सीलन की सी बदबू होती है ना, जो अजीब सी स्मेल उसे आई। I regret I can not do anything for you. वो कहती है कि आई रिग्रेट, मुझे पछतावा है इस चीज का कि I can not do anything for you, मैं तुम्हारे लिए कुछ भी नहीं कर सकती हूँ। I have come specially on the train, I wanted to talk to you for a moment. वो कहती है कि यार मैं ना, अ, मैं स्पेशली ट्रेन से यहाँ पर आई हूँ और ना I wanted to talk to you for a moment, और क्षण भर के लिए मुझे आपसे बातें करनी है। It is not convenient for me now, said the woman. उस औरत ने कहा कि नहीं, अभी, अभी मेरे लिए ये कन्वीनियंट नहीं है, अभी मैं बात नहीं कर सकती, मतलब अभी मुझे वो होगा, उसको कोई काम होगा, तो वो कहती है कि अभी इस समय पर मैं आपसे बात नहीं कर सकती। I can't see you, मैं तुम्हें नहीं देख सकती। अनदर टाइम, फिर कभी आना। She nodded and cautiously closed the door as though no one inside the house should be disturbed. उसने अपना ऐसे सर हिलाया कि भाई अभी मैं नहीं बात कर सकती, अभी बिल्कुल नहीं हो सकता, कभी बाद में आना। उसने इस तरीके से अपना सर हिलाया और दरवाजा कर दिया मुंह पे बंद। ठीक है। No one inside the door should be disturbed. Cautiously मतलब बहुत सावधानी से। उसने अपना सर हिलाया और बहुत सावधानी से आराम आराम से दरवाजा बंद कर दिया, जैसे मान लो घर में कोई और जो है वो परेशान ना हो जाए या फिर डिस्टर्ब ना हो जाए। I stood where I was on the step. मैं वहीं खड़ी रही जहां मैं उस स्टेप पर, स्टेप मतलब सीढ़ी, तो कह रही है कि मैं वहीं खड़ी रही उस सीढ़ी के ऊपर। The curtain in front of bay window moved. और जो पर्दा था, ये होती है बे विंडो, कुछ इस तरीके की होती है, ठीक है। तो वो कह रही है जो पर्दा था, वो जो बे विंडो थी उधर का वो जो पर्दा था वो हल्का सा मूव हुआ।
Someone stared at me, और कोई जो है वो मुझे वहां से घूर कर देख रहा था, तो किसी ने मुझे वहां से घूर कर देखा। And would then have asked what I wanted. Oh nothing, the woman would have said it was nothing. अब वो यहाँ क्या कह रहा है कि I stood where I was on the step, मैं वहां उस सीढ़ी पर ही खड़ा रहा जहां मैं खड़ा हुआ था। जो कर्टन था बे विंडो के सामने का वो मूव हुआ, कोई मुझे वहां से घूर रहा था। And would then have asked what I wanted, और हो सकता है कि उसने मुझे पूछा हो कि मुझे क्या चाहिए। ओह नथिंग, अरे कुछ नहीं। The women would have said it was nothing, और वो जो लेडी है उसने क्या बोला होगा कि अरे कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। I looked at the name plate again, मैंने वापस से उस नेम प्लेट को देखा। किसको देखा? उस नेम प्लेट को मैंने वापस से देखा। नेम प्लेट क्या होती है? घर के बाहर लगी रहती है ना, जिसपे नाम लिखा होता है घर के मालिक का कि हाँ इसका मेंशन, इसका विला, इसका बंगलो, ये वो ये वो। तो वो कह रही है कि मैंने भी नेम प्लेट देखी वापस से। एंड डॉर्लिंग इट सेड, और उस नेम प्लेट के ऊपर लिखा हुआ था डॉर्लिंग, डार्लिंग नहीं डॉर्लिंग। क्या लिखा हुआ था? डॉर्लिंग लिखा हुआ था in black letters on white enamel. Black letters में व्हाइट इनेमल के ऊपर, व्हाइट पेंट के ऊपर ब्लैक कलर से ब्लैक लेटर्स में क्या लिखा हुआ था? डॉर्लिंग लिखा हुआ था। And on the jamb a bit higher the number. Jamb मतलब चौखट, घर की चौखट देखी है ना, तो वो कह रही है और जैम्ब के ऊपर थोड़ा सा, मतलब जैम्ब पर मतलब चौखट पर थोड़ा सा ऊपर द नंबर, और उसके ऊपर नंबर लिखा हुआ था नंबर 46। हाउस नंबर होता है ना हमारा हाउस नंबर, तो वो कह रहा है कि चौखट के थोड़ा सा ऊपर वहां पर नंबर लिखा हुआ था, that is 46। As I walked slowly back to the station, अब उस औरत ने बात बात करने से मना कर दिया, तो भाई मैं क्या करती, जबरदस्ती तो कुछ कर नहीं सकती थी, तो मैं वापस से स्टेशन आने लगी। I thought about my mother, मैंने मेरी माँ के बारे में सोचा। Who had given me the address years ago, जिन्होंने ये पता मुझे युद्ध के दौरान बहुत सालों पहले दिया था। It had been in the first half of the year. कब दिया था? जब युद्ध का फर्स्ट हाफ चल रहा था, तो उस समय पर मेरी माँ ने मुझे ये वाला एड्रेस दिया था। I was home for a few days and it struck me immediately that something or other about the rooms had changed. अब वो क्या कह रही है कि I was home for a few days, मैं उस समय घर आई थी कुछ दिनों के लिए। मैं उस समय, फर्स्ट हाफ की बात बता रही है, पास्ट की, कि मैं उस समय घर आई थी कुछ दिनों के लिए। एंड इट स्ट्रक मी, Immediately that something or other about the rooms had changed. और एकदम से मुझे ये बात स्ट्राइक हुई, लगी कि ना कुछ तो गड़बड़ है मेरे कमरे में। बहुत सालों बाद युद्ध के फर्स्ट हाफ में वो अपने घर आई होगी, पास्ट की बात चल रही है, और वो कह रही है कि तब मुझे थोड़ा सा लगा था यार मेरे घर में ना कुछ तो अलग है, मेरे कमरे में कुछ तो चेंज है। आई मिस्ड वेरियस थिंग्स, बहुत सारी चीजें जो है वो वहाँ पर नहीं है, मिस हो गई हैं। My mother was surprised I should have noticed so quickly. और मेरी मम्मा जो है वो उस समय पे बहुत आश्चर्य में पड़ गई थी कि I should have noticed so quickly, कि कैसे मैंने इतनी जल्दी चीजें जो है वो नोटिस कर ली। Then she told me about Mrs Darling, और उस समय उन्होंने मुझे मिसेस डॉर्लिंग के बारे में बताया था। I had never heard of her but apparently, मैंने कभी भी उनके बारे में सुना नहीं था, पर apparently she was an old acquaintance of my mother. वो क्या थी, एक बहुत पुरानी, हमारे कह सकते हैं कि जान पहचान थी उनकी, या पुरानी रिश्तेदार थी मेरी मम्मा की। Of my mother, whom she had seen for years. She had suddenly turned up and renewed their contact. अब वो क्या कह रही है कि वो उसकी मम्मी की बहुत पुरानी जान पहचान वाली थी जो एकदम से आ गई, जिसको मम्मी ने बहुत सालों से नहीं देखा था, लेकिन शी सडनली टर्न्ड अप मतलब कि वो एकदम से किसी दिन आकर घर पे टपक गई and renewed their contact. Since then she had come regularly. और रिन्यूड देयर कॉन्टैक्ट मतलब वापस से उन लोगों में बातचीत होने लगी और जान पहचान तो थी ही पहले से ही, right. She had come regularly, then she had come regularly मतलब उसके बाद वो लगातार रेगुलरली आने लगी, ठीक है। कॉशियसली मतलब होता है सावधानी से, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। Every time she leaves here she takes something home with her, said my mother. वो कह रही है कि मम्मी पता है मेरी क्या बताती थी, मेरी मम्मा ये बताती थी कि एवरी टाइम, हर बार शी लीव्स हियर मतलब जब भी वो यहाँ से जाती थी, शी टेक्स समथिंग होम, वो कुछ ना कुछ अपने साथ अपने घर ले जाती थी, with her said my mother, अपने साथ कुछ ना कुछ अपने घर ले जाती थी, उसकी मम्मी ने उसे कहा। She took all the table silver in one go. हमारे पास जितना भी सिल्वर का सामान था, डाइनिंग टेबल वगैरह पे, चम्मच प्लेट वगैरह, वो सब ले जा चुकी थी एक ही बार में। And then the antique plates that hung there, और उसके अलावा जो एंटीक प्लेट्स थी, जो बहुत पुरानी प्लेट्स होती है ना, बहुत सुंदर सुंदर कलाकारी वगैरह वाली, तो कह रही है कि वो प्लेट्स भी वो ले जा चुकी थी जो हमारे घर में टंगी हुई थी। She had trouble lugging those large was, was, uh, vases and I'm worried she got a crick in her back from the crockery.
यहाँ पर वो क्या कह रही है कि she had trouble lugging those large vases, की जो बड़े बड़े गमले, वासेस मतलब गमले, किसी ने कभी खुशी कभी गम देखी है? उसमें काजोल क्या बोलती है, वास को क्या बोलती है, गमला, जो वो तोड़ देती है। तो ये वही वासेस हैं। कह रहे इतने बड़े बड़े जो हमारे गमले थे, हमारे जो वासेस थे, उन्हें ले जाने में उसको, उन्हें घीसने में उसको बहुत दिक्कत होती थी, ट्रबल होती थी, मतलब दिक्कत होती थी। एंड आई एम वरिड, और मुझे इस चीज की चिंता है कि she got a crick in her back, कि उसकी कमर में मोच वोच ना आ गई हो क्रॉकरी की वजह से। My mother shook her head pityingly, और मेरी मम्मी जो है वो बहुत दया वाले भाव से अपने ऐसे सर हिलाती है कि उस बेचारे की ना कमर में ना मोच वगैरह ना आ गई हो, इस तरीके से करती है वो। I would never have dared ask her, कह रही है उसकी मम्मी की मेरी कभी हिम्मत ही नहीं हुई उससे पूछने की। She suggested it to me herself, ये बात जो है उसने खुद मुझे सजेस्ट की थी कि she even insisted, और उसने मुझे इंसिस्ट किया, मतलब जोर दिया इस बात पे। She wanted to save all my nice things, वो क्या चाहती थी, वो उसकी मम्मी की सभी अच्छी चीजें जो हैं वो सेव करके रखना चाहती थी। सेव करके क्यों रखना चाहती थी कि उसको लगता था कि वॉर के टाइम पे ये जो इतनी प्यारी प्यारी सुंदर सुंदर चीजें हैं ये सभी खराब ना हो जाएं, तबाह ना हो जाएं, इसीलिए वो इन सबको सेव करने के लिए लेकर जा रही है। If we have to leave here, we shall lose everything, she says. वो क्या कहती थी कि अगर हमें मान लो यहाँ से जगह छोड़कर जाना पड़ा वॉर के टाइम पे तो क्या होगा, बताओ उस समय क्या होगा, और हम ये सभी चीजें जो हैं वो लूज कर देंगे, मतलब हमारे पास से चली जाएंगी, तबाह हो जाएंगी, जो कि मैं नहीं चाहती। Have you agreed with her that she should keep everything? I asked. तो मैंने अपनी मम्मा से पूछा, ये सब पास्ट की बात चल रही है, वॉर के टाइम की, ठीक है, तो और वो जो हमारी नैरेटर है वो इस चीज को याद कर रही हैं और हमें बता रही हैं। तो have you agreed with her that she should keep everything? तो वो कह रही है आपने उनको परमिशन दे दी कि वो सारी चीजें रख सकती हैं, मैंने मम्मा से पूछा। आगे देखते हैं। As if that is necessary, my mother cried. और मेरी मम्मी चिल्लाई और रोई, हम कह सकते हैं कि ये जरूरी है, ठीक है। It would simply be an insult to talk like that. वो कह रही है कि it would simply be an insult to talk like that. अगर मैं उन्हें कुछ भी कहूंगी तो ये एक तरीके से बेइज्जती होगी। And think about the risk she is running each time she goes out of the door with a full suitcase or bag. और वो कह रही है कि देखो वो कितना ज्यादा रिस्क ले रही है, हर बार जब भी वो इतना बड़ा बड़ा सूटकेस लेकर हमारे घर से जाती है तो वो कितना ज्यादा रिस्क ले रही है उनको ले जाने में। अगर मैं उनसे कुछ कहूंगी तो कितना बड़ा इंसल्ट होगा, कितनी बेइज्जती होगी, ये तो अजीब है।
आगे देखते हैं। <clears throat> My mother seemed to notice that I was not entirely convinced. और मेरी मम्मी को समझ में आ गया था कि मैं टोटली कन्विंस नहीं हुई हूँ, मतलब मेरे को बात समझ में नहीं आई है। She looked at me reprovingly and after that she spoke no more about it. Reprovingly मतलब आलोचनात्मक ढंग से, मतलब बहुत अजीब तरीके से कि मैं कैसे सवाल पूछ रही हूँ और मैं कन्विंस नहीं हुई इस चीज़ से। तो मेरी मम्मी ने मुझे रिप्रूविंगली मेरी तरफ देखा और उसके बाद we spoke no more about it, हमने इस बारे में कोई भी बात नहीं की। इसके बाद हमने इस बारे में कोई भी बात नहीं की। Meanwhile I had arrived at the station without having paid much attention to things on the way. Meanwhile इसी समय के दौरान I had arrived at the station, ये सब सोचते सोचते मैं कहाँ पहुँच गई थी, मैं स्टेशन पहुँच गई without having paid much attention to things on the way, क्योंकि बाकी चीजें जो रास्ते में आई उन पर तो मैंने ध्यान ही नहीं दिया। मैं ये सब सोचते सोचते फाइनली स्टेशन तक पहुँच गई थी। I was walking in familiar places again for the first time since the war, but I did not want to go further than was necessary. अब वो क्या कह रही है कि I was walking, मैं चल रही थी, in familiar places, जानी पहचानी जगहों में, वापस से again for the first time, वापस से वॉर के बाद वापस से पहली बार मैं उन्हीं जगहों पर चल रही थी। But I did not want to go further, लेकिन मैं और ज़्यादा नहीं चलना चाहती थी, और दूर तक नहीं जाना चाहती थी जितनी ज़रूरत थी। मतलब मुझे सिर्फ अपनी मम्मी के सामान चाहिए थे, इसलिए मैं सिर्फ वहाँ तक ही गई और वहाँ से ही स्टेशन वापस आ गई। बाकी की जो सराउंडिंग की चीज़ें हैं मैंने किसी चीज़ पर ध्यान नहीं दिया और कुछ भी नहीं देखा। I did not want to upset myself with the sight of streets and houses full of memories from a previous time. वो कह रही है कि मैं ना खुद को बिल्कुल भी उदास नहीं करना चाहती थी। With the sight of streets, वो जो गलियों के नज़ारे थे और वो जो घर थे जो पूरे यादों से भरे हुए थे, एक बहुत ही प्रीशियस मतलब एक कीमती समय था जो पास्ट का, जब सब कुछ सही था, कोई वॉर नहीं था, पूरी फैमिली थी हमारे पास। तो कह रही है कि मैं उन गलियों से गुजर रही थी, उन घर को नहीं देखना चाहती थी और ज़्यादा जो भरे हुए थे बहुत अच्छी अच्छी और बहुत ही कीमती यादों से और कीमती समय से। कूल, समझ में आ गया, क्लियर है? In the train back I saw Mrs. Darling in front of me again as I had the first time I met her. अब वो कह रही है ट्रेन में In the train back, जब मैं वापस से ट्रेन में जा रही थी, वहां पर मैंने देखा मिसेस डॉर्लिंग को मेरे सामने वापस से, as I had the first time I met her, जैसा कि मुझे पहली बार मैं उनसे मिली थी तब। It was the morning after the day my mother had told me about her. Past की ही बात बता रहे हैं वो, ठीक है। तो वो कह रही है इट वाज द मॉर्निंग, ये वो सुबह थी, after the day my mother had told me about her, जब मेरी मम्मी ने मुझे उनके बारे में बताया था। उसके बाद अगले दिन जब मैं वापस जा रही थी मेरे घर से, तब मैं मिसेस डॉर्लिंग से मिली थी और वो मेरे सामने थी। I had got up late and coming downstairs, I saw my mother about to see someone out. I had got up late. मैं सुबह लेट उठी एंड कमिंग डाउनस्टेयर्स, और जब मैं सीढ़ियों से नीचे आई, मैंने देखा मेरी मम्मा को about to see someone out, कि वो बाहर किसी से मिलने जा रही हैं। A woman with a broad back, एक लेडी थी, एक औरत थी जिसकी बहुत चौड़ी कमर थी। There is my daughter, said my mother. ये है मेरी बेटी, मेरी मम्मा ने कहा। She beckoned to me. उन्होंने मेरी तरफ इशारा करते हुए कहा कि भाई देखो ये है मेरी बेटी। The woman nodded and picked up the suitcase under the coat rack. अब वो जो औरत है उसने कहा अच्छा अच्छा ये आपकी बेटी है, मतलब ऐसे उसने नॉड किया और सूटकेस को उठा लिया, जो कि एक कोट रैक, कोट रैक कुछ इस तरीके का होता है, तो यहाँ पर कहीं सूटकेस रखा होगा, तो उसने यहाँ से वो सूटकेस उठाया। उसने एक ब्राउन कलर का कोट पहना हुआ था एंड अ शेपलेस हैट, और एक बहुत अजीब सी बिना किसी शेप की हैट पहनी हुई थी। Does she live far away? I asked, seeing the difficulty she had going out of the house with heavy case. वो कह रही है कि क्या ये बहुत दूर रहती हैं? ये मैंने कब पूछा? जब मैंने उन्हें देखा कि इतने बड़े सूटकेस को उठाने में उन्हें कितनी दिक्कत हो रही है और वो इतने बड़े हैवी केस के साथ जब बाहर जा रही थी, तो मैंने उनसे पूछा। इन मार्कोनी स्ट्रीट, क्या बताया मम्मा ने? Marconi Street, said my mother, number 46। और यही एड्रेस था जो कि जिस एड्रेस पर अभी प्रेजेंट में हमारी ऑथर जो है वो वहां पर जाके आई थी। रिमेंबर दैट, याद रखना। I had remembered it, और मैंने याद भी रखा, मेरी मम्मी ने कहा था याद रखना और मैंने याद भी रखा। But I had waited a long time to go there. Initially after the liberation, I was absolutely not interested in all that stored stuff and naturally I was also rather afraid of it. अब वो कह रही है कि ये एड्रेस तो मुझे याद था, but I had waited a long time, लेकिन मैंने एक बहुत लंबे समय तक इंतजार किया टू गो देयर, इस एड्रेस पे जाने का। इनिशियली आफ्टर द लिबरेशन, शुरुआत में जब हम लिबरेशन मतलब जब हमें फ्रीडम मिली थी तब। कह रही है कि आजादी के बाद, इनिशियली जब शुरुआत में हमें आजादी मिली थी उसके बाद मैंने बहुत लंबे समय वेट किया। I was absolutely not interested, मैं पूरी तरीके से मतलब कि, अ, मेरा कोई भी इंटरेस्ट नहीं था, ठीक है, मुझे कोई मतलब ही नहीं था। In all that stored stuff, उस सभी जमा किए हुए वस्तुओं में, and naturally I was also rather afraid of it. और, अ, मैं नेचुरली बताऊं तो ये बात थी कि मुझे उन सभी चीजों से डर लग रहा था। Afraid of being confronted with things that had belonged to a connection that no longer exist. डर किस चीज से लग रहा था उनको? Afraid of being confronted. Confront मतलब सामना करना, तो अफ्रेड डर था ऑफ बीइंग कन्फ्रंटेड, उन चीजों का सामना करने से, that had belonged to, जो क्या वास्ता रखती है, बिलोंग करती हैं, to a connection that no longer exist, एक उस संबंध से, उस कनेक्शन से जो अब नहीं बचा। मतलब कि उसकी मम्मी की अब डेथ हो चुकी थी और ये सारा सामान उनके घर का ही था, ठीक है, उसकी मम्मी से रिलेटेड सामान था। तो वो यही कह रही है कि अब मुझे उस सभी सामान को कन्फ्रंट करने में, सामना करने में मैं बिल्कुल भी तैयार नहीं थी, इंटरेस्टेड नहीं थी, मुझे डर लग रहा था क्योंकि पुराना कनेक्शन जो है वो मुझे मतलब वापस से मुझे नहीं फील करना था, फिर याद आती, आप रोते हो, परेशान होते हो, ये सब चीजें नहीं करना चाहती थी वो। Which were hidden away in cupboards and boxes and waiting in vain until they were put back in their place again, which had endured all those years because they were things. अब वो यहाँ पर क्या कह रही है कि हमारा उन चीजों से कनेक्शन था, ठीक है, लेकिन बहुत पहले था। Which were hidden away, जो छुपाई गई थी दूर, इन कबर्ड्स, अलमारियों में, बॉक्सेस में, एंड वेटिंग इन वेन, और मतलब वेन में वेट करे। वेन क्या होता है? वेन होता है एक तरीके से हम कहें तो दर्द, ठीक है। तो वो कह रही है waiting in vain until they were put back in their place again, कि भाई वो बहुत लंबे समय से दुख दर्द में है, कबर्ड्स में, बॉक्सेस में बंद है और इंतजार कर रहे हैं कि कब वो सारा सामान जो है वापस से उनकी जगह पर रखा जाए। Which had endured all those years because they were things, ठीक है, क्योंकि ये सभी सामान जो है वो इंड्योर किया गया क्योंकि वो सब चीजें थी। क्या थी वो सभी चीजें थी, ठीक है। तो अब तक का लेसन जो है वो अगर आपको समझ में आया तो प्लीज आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं क्यों, ताकि हम आगे का लेक्चर जो है वो शुरू कर सकें, ठीक है। So which were hidden away in cupboards and boxes and waiting in vain until they were put back in their places again, which had endured all those years because they were things, क्योंकि वो अब तक रखी गई थी, या फिर हम कह सकते हैं कि वहां पर संभाल कर अब तक रखी गई थी क्योंकि वो चीजें थी, ठीक है। आगे बढ़े।
But gradually everything became more normal again. पर धीरे धीरे सभी चीजें जो हैं वो और भी ज्यादा नॉर्मल होती गई। Bread was getting to be lighter colour, there was a bed you could sleep in unthreatened, a room with a view you were more used to glancing at each day. अब वो कह रही है कि मेरा मन नहीं था उन सब चीजों को कन्फ्रंट करने का, पुरानी चीजें थी वो, पर धीरे धीरे सब कुछ जो है वो नॉर्मल हो गया। ब्रेड जो है was getting to be a lighter colour, bread का कलर जो है वो धीरे धीरे लाइट हो गया, मतलब कि हमारी जो लाइफ है वो धीरे धीरे नॉर्मल होती गई। There was a bed you could sleep in unthreatened, एक ऐसा बिस्तर था जिस पर आप बिना डरे हुए, बिना डांट डपट के सो सक-, सो सकते थे। A room with a view, एक ऐसा कमरा आपके पास था जिसमें बाहर का व्यू कैसा दिखता था। You were more used to glancing at each day. कह रही अब मैं एक ऐसे कमरे में रहती थी जिसको देखने की मुझे आदत सी हो गई थी और अब मुझे उन पुरानी चीजों के पास वापस से नहीं जाना था। And one day I noticed I was curious about all the possessions that must still be at the address. और एक दिन क्या हुआ कि मैं बहुत ज्यादा क्यूरियस हो गई कि ना मुझे अजीब सी वो होने लगी, मुझे जानने की इच्छा होने लगी about all those possession. उन सभी पोजेशन क्या होता है, जिन चीजों पर आपका अधिकार होता है, तो मेरी उन सभी चीजों के लिए that must still be at the address, कि हो सकता है वो सभी चीजें अभी उस एड्रेस पर हों। I wanted to see them, touch, remember, और मैं उन्हें छूना चाहती थी और याद करना चाहती थी। After my first visit in vain to Mrs. Darling's house, I decided try a second time. अब यहाँ पर वो क्या कह रही है कि एक बार में ना उसका मन नहीं भरा, एक बार में उसका मन जो है वो नहीं भरा। After my first visit in vain, vain मतलब कि जो व्यर्थ हो गया था उसका पहला विजिट, तो वो कह रही है at my first visit in vain to Mrs. Darling's house, I decided to try a second time. मैंने क्या डिसाइड किया कि अब मैं एक बार और जो है वो ट्राई करूँगी। Now a girl of about 15 opened the door, और अब की बार जब मैं दोबारा से उस घर के एड्रेस पर गई तो उसने क्या बोला, 15 साल की एक लड़की ने दरवाजा खोला। I asked if her mother was at home, और मैंने पूछा कि क्या आपकी मम्मा घर पर हैं? No, she said, my mother's doing an errand. अब वहाँ पर उस बच्ची ने दरवाजा तो खोल दिया और उसने क्या बोला, एक बच्ची थी 15 साल की, तो उसने क्या बोला कि नहीं भाई, मेरी जो मम्मी है वो तो घर पर नहीं है, और वो क्या कर रही है, She, my mother is doing an errand, मतलब कोई टास्क कर रही है, कोई काम कर रही है, वो घर पर नहीं है। No matter I said I will wait for her. तो उसने कहा कोई बात नहीं, मैंने उनसे कहा कि मैं ना उनका इंतजार कर लूंगी। अब देखते हैं कि अगली बार जब वो आई हैं मिलने के लिए और उन्होंने बोला कि मिसेस डॉलिंग घर पर नहीं है, एक पंद्रह साल की बच्ची ने दरवाजा खोला है, इसके बाद क्या होता है, क्या वो सभी चीजें देख पाएगी, टच कर पाएगी, सारी मेमोरीज उसकी वापस से आ जाएंगी, या फिर वो उन चीजों को ले जाएगी, क्या होगा ये हम देखेंगे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। ठीक है, तो आज का ये लेक्चर जो है वो यहीं पर खत्म होता है। आपके सामने ये है टाइम टेबल, तो इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो ताकि कोई भी डाउट जो है वो आपको नहीं रहे। ठीक है कि कौन सी क्लास जो है वो कब होती है। सो, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए tata bye bye see you.